हेलो फ्रेंड्स, मैं SHUBHANSHU PANDEY एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं SUNRISE CLASSES के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। और आज के वीडियो में हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं क्लास एट की GEOGRAPHY का RESOURCES का पार्ट फोर। पार्ट फोर कहेंगे हैं सर RESOURCES वो तो ख़त्म हो गया था। भाई वो पढ़ा था हमने, हमने वहाँ पर पढ़ा था जो आपके, अ, NATURAL RESOURCES, कौन से RESOURCES? NATURAL RESOURCES थे, उनके हमने डि-, उनको डिवाइड किया था चार पार्ट में। कितने पार्ट में डिवाइड किया था? अरे पाँचवा कहाँ से आ गया? चार पार्ट में। On the basis of their origin, on the basis of their origin, on the basis of their, uh, origin हो गया, और क्या था भाई? On the basis of their stock, यानी कितने मात्रा में है, नॉन रिन्यूएबल है कि रिन्यूएबल है। फिर on the basis of their, uh, development, development अगर डेवलपमेंट को ना बोल के ना मैं अगर बात करूँ यहाँ पर क्वांटिटी ना, उनकी क्वांटिटी कितनी है, मतलब हमको पता है कि नहीं पता, और क्वांटिटी और यूज़ के बिहाफ पे। और चौथा कौन सा था? डिस्ट्रीब्यूशन के बिहाफ पे। किसके बिहाफ पे? एक मिनट यार, इतना घिच-पिच किया। देखो हमने क्या कहा, अच्छा यार ना एक बार थोड़ा सा मैं थोड़ा सा इसमें समय लूँगा, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन नी-, सीखने को कुछ चीज़ नया मिलेगी। यूनाइटेड नेशन सबसे ज़बरदस्त इसका जो टॉपिक है दैट इज़ यूनाइटेड नेशन के बारे में मैं थोड़ा बहुत आपको बताऊंगा। जो कोरोना के समय आपने नहीं वो W H O world health organisation type का नाम सुना, उन्हीं के बारे में। बहरहाल उसको छोड़ते हैं, यहाँ पर आते हैं। देखो हमने बात की RESOURCES की, किसकी बात की? रिसो-, RESOURCES की बात की। RESOURCES कितने टाइप के हैं? तीन टाइप के। एक आपका कौन सा है? नेचुरल। एक आपका RESOURCES कौन सा है? नेचुरल। दूसरा कौन सा है? ह्यूमन मेड। कौन सा है? ह्यूमन मेड रिसोर्स, है ना। और तीसरा क्या है आपका? ह्यूमन रिसोर्स। तीसरा क्या है आपका? ह्यूमन, ह्यूमन रिसोर्स, है ना। NATURAL RESOURCE को हमने बांटा चार टाइप में, है ना, चार फॉलोइंग फैक्टर में। पहला क्या? ओरिजिन के आधार पर, यानी किसी चीज़ का ओरिजिन क्या है, जिसका लिविंग है वो बायोटिक, जिसका ओरिजिन नॉन लिविंग है वो एबायोटिक, है ना। उसके बाद हमने देखा यहाँ पर ओरिजिन के बाद हमने किसको देखा था? ओरिजिन के बाद हमारा था, यार देखो बार बार यही गड़बड़ा जाता है। ओरिजिन के बाद था आपका on the basis of their stocks, हाँ on the basis of their stock. Stock का मतलब वो रिन्यूएबल है कि नॉन रिन्यूएबल है। उसके बाद हमने क्या देखा? हमने देखा NATURAL RESOURCE स्टॉक के बाद हमने देखा उनकी क्वांटिटी कितनी है, उनकी क्वांट, अरे भैया ये तो कुछ ज़्यादा ही घिच-पिचा जा रहा है, छोटे चक्कर में गड़बड़ाई दे रहे हैं हम, है ना। वो एक मिनट रुक जाओ, उनकी यहीं पे लिख देंगे, उनकी क्वांटिटी, उनकी क्या है, उनकी क्वांटिटी, उनकी क्वांटिटी कितनी है और जितनी है उसको यूज कितना कर पा रहे हैं। इसके भी पर चौथा क्या था, उनका डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कुछ तो थे जो आपके क्या कहते हैं वो क्वांटिटी में जो जिनकी क्वांटिटी हमें पता थी उसे हम क्या कहे थे, उनको हम क्या एक्चुअल कहे थे ना, और जिनको क्वांटिटी हम संभावित थे कि हाँ इतना हो ही सकता है भैया ही, उसको क्या पोटेंशियल कहते हैं, संभावित। डिस्ट्रीब्यूशन में जो पृथ्वी पर हर जगह पाया गया उसको यूबिक्विटस, जो एक छोटी सी पर्टिकुलर जगह पाया गया उसे लोकल, जो हर जगह पाया गया उसे यूबिक्विटस, है ना। आगे हम बात करेंगे आज ह्यूमन मेड, ये हो गया नेचुरल रिसोर्स। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ह्यूमन रिसोर्स और ह्यूमन ह्यूमन मेड रिसोर्स और ह्यूमन रिसोर्स के बारे में। आज की वीडियो में किसके बारे में बात करेंगे हम, ह्यूमन मेड मेड रिसोर्स और ह्यूमन रिसोर्स के बारे में आज हमको वार्तालाप अपनी यहाँ पर आगे बढ़ानी है। और क्या बात करनी है, आ, ये तो हो गया ह्यूमन मेड रिसोर्स और ह्यूमन रिसोर्स की, और कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्स यानी रिसोर्सेज को हम कैसे संभाल के रख सकते हैं ना, क्योंकि हमने जो पढ़ा, हमने ये पढ़ा, हमने देखो नॉन रिन्यूएबल, हमने रिन्यूएबल रिसोर्स तो पढ़ा, हमने रीन्यूएबल रिसोर्स पढ़ा है ना, और एक हमने पढ़ा नॉन रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल। तो यार एक बात बताओ, अगर सर मान लो नॉन नॉन रिन्यूएबल में क्या था, कोयल, कोयला था, और क्या था, पेट्रोल था। सर जी अगर ये खत्म हो गया तो क्या होगा, क्योंकि नॉन रिन्यूएबल तो है नहीं, तो हम लोग कहाँ जाएँ, गाड़ी कैसे चलाएंगे सर हम। वही बात है यार, वही कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी क्या होता है ये, वो उसका सोल्यूशन, यानी जब ये सब खत्म हो गया तो गाड़ी कैसे चलाएंगे हम, इसके बारे में बात करेंगे हम बाद में ना, यानी इसी वीडियो के अंत तक। चलिए शुरू करते हैं आज फटाफट। ह्यूमन रिसोर्स कुछ नहीं, इंसान, ह्यूमन रिसोर्स क्या है कि ह्यूमन ह्यूमन रिसोर्सेज की बात करते हैं हम। अरे अच्छा, इसमें देखो एक स्लाइड आपकी मिस हो गई है, एक स्लाइड आपकी मिस हो गई है, आप मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए, मैं आपकी एक स्लाइड यहीं पे लगा देता हूँ, ठीक है ना, एक मिनट। चलिए तो आगे हम बात करते हैं आपका ह्यूमन मेड रिसोर्स के बारे में। ह्यूमन मेड यानी मानव निर्मित संसाधन, वो निर् वो वो चीज़ें जिसको किसने बनाया, इंसान ने बनाया, वो चीज़ें जिसे किसने बनाया, इंसान ने। जैसे अभी आप मोबाइल में पढ़ रहे हैं ना, किसमें पढ़ रहे हैं आप, मोबाइल में पढ़ रहे हैं, मोबाइल किसने बनाया, इंसानों ने बनाया, है ना। मैं आपको किसी पेन टैप वगैरह यूज़ करके पढ़ा हूँ, किसने बनाया, आपको मोबाइल ने, आपको इंसानों ने बनाया। आप कॉपी यूज़ कर रहे हो उस समय, किसने बनाया, इंसानों ने बनाया। आप पेपर यूज़ कर रहे हो, किसने बनाया, इंसानों ने बनाया। बताइए, पेपर बनाने की सर्वप्रथम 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 जो प्राचीन समय की मैं बात कर रहा हूँ, paper making art, paper paper making paper making art, paper making art कहाँ पे बनी थी बताइए, किस कौन पेपर बनाना जाना था। चलो एक बार हिस्ट्री का क्वेश्चन भी हो जाए, देखते हैं दोहराते हो कि बस ऐसे ही नोट्स बना बना के आप संजो के रख रहे हो ना। तो मुद्दा यह है कि जो चीज़ें हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अपने हिसाब से यूज़ करते हैं, मतलब जैसा हमारे जैसी हमारी डिज़ायर हुई, जैसी हमारी डिज़ायर हुई यानी जैसी हमारी इच्छा हुई, उस इच्छा के अनुसार हमने चीज़ों का इस्तेमाल करना, गाड़ी घोड़ा कार ये सब बाइसाइकिल सब हमने अपने हिसाब से डेवलप किया, मोबाइल फ़ोन ब्लूटूथ वगैरह डिवाइस कनेक्टेड ईयरफोन सब जो हमने बनाया ना, that is human made resource ना। तो इसमें कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत नॉर्मल सी चीज़ है जिसको हम आज के वीडियो में हम फटाफट फटाफट ख़त्म कर ही लेंगे ना। चलो एक बार ये सब साफ किया जाए, उसके बाद शुरू किया जाए आपका आगे का session. Yes, when a natural resource get changed and modified by human intervention to fulfil their desire, it become human main, human, human man, human made resource, not human made, M A D E होगा यहाँ पर ना, ह्यूमन मेड रिसोर्स। जब कोई प्राकृतिक संसाधन अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए मानवीय हस्तक्षेप द्वारा परिवर्तित और संशोधित हो जाता है तो उसे मानव संसाधन कहा जाता है। देखो ये हिंदी मीडियम वाला, अच्छा हिंदी वाले सिर्फ इसको लिखेंगे, इंग्लिश वाले सिर्फ इसको लिखेंगे, दोनों मत लिखा करो यार, क्यों क्यों फालतू में समय आप अपना बर्बाद करोगे ना। चलो तो देखते हैं कि when I one, जब एक नेचुरल रिसोर्स को, जब एक नेचुरल रिसोर्स को हम क्या करते हैं, ह्यूमन अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए, अपनी डिजायर को, उसका मूड होया, यानी देखो उसका मूड हुआ क्या, घर बनाने का, आदमी का मन क्या किया, घर बनाने का, गया टिम्बर लकड़ी काट, उसका मन हुआ, आदमी का मन हुआ लकड़ी का घर बनाने का, क्या बनाने का आपका, लकड़ी का घर बनाने का। अच्छा लकड़ी का घर बनाने का इंसान का मन हुआ कि यार हमको ना मस्त फर्स्ट क्लास एक लकड़ी का घर बनाना है ना, किसका घर बनाना है, मस्त लकड़ी का घर बनाना है और इसकी हमें आवश्यकता है, मतलब बस ऐसे ही मन हो गया, डिज़ायर हो गई, तो हमें इसको बना के क्या करना है, कंप्लीट करना है। अच्छा तो क्या हुआ, आदमी गया बगी, बाग, जंगल में गया, जंगल से उसने क्या काटी, लकड़ियाँ काटी, लकड़ियों को लेकर आया, लकड़ियों को यहाँ पर ला के रखा, उनको चीरा और यहाँ पर धीरे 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 अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बना के उसने क्या किया, अपना घर बना लिया। उसकी, उसका मन किया लकड़ी, उसका मन किया एक लकड़ी का घर बनाने का, उसका मन किया, उसकी डिज़ायर थी, उसकी इच्छा थी, उसकी इच्छा क्या थी कि एक लकड़ी का घर हो, उसको बनाने के उसने क्या किया, नेचुरल रिसोर्स के पास गया। वो किसके पास गया, नेचुरल रिसोर्स के पास गया और इस नेचुरल रिसोर्स में एक पेड़ था, इसमें इंटरवेंशन उसने किया, हस्तक्षेप किया, हस्तक्षेप करके उसको काट के छोटी छोटी लकड़ियों में तोड़ा और अपना क्या बना लिया, घर बना लिया। वही डेफिनेशन यहाँ पर लिखी है, जब कोई प्राकृतिक संसाधन यानी कोई भी नेचुरल रिसोर्स, जैसे वहाँ पर पेड़ था, गेट चेंज्ड, अब गेट चेंज एंड मॉडिफाइड, उसमें परिवर्तन हो जाता है, उसको बदल दिया जाता है। मॉडिफाइड का मतलब क्या होता है, उसका रूप बदल देता है बाई ह्यूमन इंटरवेंशन, वही है आदमी ने यहाँ पर क्या किया, इंटरवेंशन किया अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए है, टू फुलफिल डेयर डिजायर, उसकी डिजायर क्या थी, घर बनाना। तो अपनी डिजायर यानी घर बनाने की इच्छा को पूरा करने के लिए आदमी गया, उसने नेचुरल रिसोर्स में जो पेड़ था उसे काट के लकड़ी प्राप्त करके उसने क्या बना लिया, घर। इस तरीके से जो चीज़ें बनती हैं उसे, अच्छा अब इसका, इस घर का यूटि, अब ये घर बना के छोड़ देगा नहीं, अब घर बनाएगा क्या, इसका यूटिलाइज करेगा ना भाई, इसका यूटिलाइज किसमें करेगा, अपने रहने में करेगा। तो ये, ये अब पर्टिकुलर इस घर की बात कर रहे हैं, पर्टिकुलर मैं किसकी बात कर रहा हूँ यहाँ पर, यानी जो हम इस, इसमें पढ़ रहे हैं इस हेडिंग के अंतर्गत, वो ये चीज़ है, यानी किसकी बात कर रहे हैं हम, इसकी बात कर रहे हैं। ये, ये जो चीज़ है ना, यानी ये जो घर है, इस घर को क्या कहेंगे हम, ह्यूमन मेड रिसोर्स। इस घर को क्या कहेंगे हम, ह्यूमन मेड रिसोर्स कहेंगे। अब I, I hope you understand this thing ना, यस करेक्ट, लेट्स गो। तो आगे हम देखते हैं कि जैसे आयरन ओर, आयरन, अब ये आयरन ओर होता है ना, आयरन ओर ये आपका नेचुरल रिसोर्स होता है। ये क्या होता है आपका, नेचुरल, नेचुरली पाया जाता है। यानी क्या है, आयरन ओर जो है ये, ये आपका non renewable, non renewable, non renewable mineral मिनरल रिसोर्स है, ये आपका नॉन रिन्यूएबल मिनरल रिसोर्स है, है ना। अब इस नॉन रिन्यूएबल मिनरल रिसोर्स को हमने अपनी, हमको बर्तन बनाना था तो हमने किसमें कन्वर्ट कर लिया, स्टील में कर लिया। किसमें कन्वर्ट कर लिया हमने, स्टील में कर लिया। तो यही सारी चीज़ें होती हैं जो कि आप अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए उन्हें कन्वर्ट करके आप उनका फिर यूज कर सकते हैं अपने अनुसार। चलो आगे देखते हैं। आगे जैसे स्टील, ठीक है ना, बिल्डिंग हमने क्या किया, बिल्डिंग के लिए हमको क्या चाहिए, ईंट चाहिए। बिल्डिंग के लिए हमें क्या चाहिए, ईंट चाहिए। ईंट हमको कैसे मिलेगी, मट्टी है, सॉइल है, है ना। सॉइल को हमने लिया, क्या किया, उसको बढ़िया से गीला किया, गीला करने के बाद उसको बढ़िया से ईंट पाथा और भट्टी में डाल दिया। भट्टी में डाल के हमने क्या बना लिया, ईंट। ईंट के बाद क्या बना लिया, बिल्डिंग। इस तरह से रेलवे है, रेलवे में मैंने मशीन बनाई, टेक्नोलॉजी। सबसे बड़ी बात टेक्नोलॉजी की है। टेक्नोलॉजी कैसा रिसोर्स है आपका, टेक्नोलॉजी आपका ह्यूमन मेड रिसोर्स में आती है। टेक्नोलॉजी किसमें आती है भैया गुरु, ह्यूमन मेड रिसोर्स में आती है। हमको, हमको पढ़ना था, पढ़ने के लिए हमने क्या किया, हमको पढ़ना था, पढ़ने के लिए हमने अपना एक मोबाइल ले लिया, एक क्या ले लिया आपका मोबाइल ले लिया। इधर एक टावर लगा ही था, टावर से हमने क्या ले ली, टेक्नोलॉजी ले ली। और यहाँ पर एक टावर लगा था, इस टावर से हमने क्या ले लिया, आपकी टेक्नोलॉजी ले ली, और हमको क्या मिलने लगा, सिग्नल मिलना, हम पढ़ने लगे। तो that is technology. Technology कैसा रिसोर्स है, ह्यूमन मेड रिसोर्स है। आगे हम देखते हैं ह्यूमन मेड रिसोर्स के बाद ह्यूमन रिसोर्स। कौन सा रिसोर्स आता है, ह्यूमन रिसोर्स। कहे सर ह्यूमन मेड रिसोर्स और ह्यूमन रिसोर्स दोनों में समझ में नहीं आ रहा, मतलब दोनों तो सेम ही चीज़ है। नहीं भाई, दोनों सेम चीज़ नहीं है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। मतलब पीपल आर ह्यूमन रिसोर्स, लोग मानव संसाधन है। लोग क्या है, मानव संसाधन। मतलब हम फिर से उसी एग्जाम्पल पर चलते हैं, यानी आपको एक आदमी की डिजायर थी, एक आदमी की डिजायर क्या थी, एक कैसा घर बनाना, एक आदमी की डिजायर थी एक लकड़ी का क्या बनाना, घर बनाना। एक इंसान की क्या डिजायर थी, लकड़ी का घर बनाने की उसकी इच्छा थी, ठीक है ना। अब उस घर को बनाने के लिए उसने क्या किया, वो गया बगीचे में, यहाँ से लकड़ी को काट के लेकर चला आया। यहाँ पर उसने क्या किया, लकड़ियाँ काट के रख ली। यहाँ पर उसने क्या काट के रख ली, लकड़ियाँ। अच्छा, इस लकड़ियों को काट के रख लिया, ये तो हो गई उसका ह्यूमन मेड रिसोर्स। अच्छा सॉरी, उस लकड़ियों को उसने क्या किया, काट के रख लिया ना। अब इन लकड़ी से, इन लकड़ी का इस्तेमाल करके घर बनाने के लिए उसको किसकी ज़रूरत पड़ेगी, उसको जरूर जरूरत पड़ेगी मिस्त्री की। किसकी ज़रूरत पड़ेगी, मिस्त्री की। और किसकी ज़रूरत पड़ेगी, लेबर की, यानी मजदूरों की ज़रूरत पड़ेगी। खुद तो वो घर बना नहीं लेगा, हैं बताओ, खुद घर बना लेगा क्या? नहीं। जब वो लोगों का इस्तेमाल करके, यानी लोगों से मदद लेगा, लोगों का इस्तेमाल करके इस घर को बनाएगा, तो यहाँ पर ये जो लोग हैं पर्टिकुलर, अब हम किसकी बात कर रहे हैं, हम पर्टिकुलर ए, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, पर्टिकुलर हम इसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर ये जो मजदूर लेबर मिलकर इसको बनाएंगे, इसको हम क्या कहेंगे, इन इसको, इसी को हम कहेंगे ह्यूमन रिसोर्स। इसे हम, अरे भैया ये तो बहुत जबर हो गया है, इसी को क्या कहेंगे हम, ह्यूमन, इसी को क्या कहेंगे हम, ह्यूमन रिसोर्स कहेंगे। इसी को हम क्या कहेंगे, ह्यूमन रिसोर्स कहेंगे। अच्छा, और इस घर को जब घर बन जाएगा इसे क्या कहेंगे, इसे कहेंगे human made, human made resource. इसको क्या कहेंगे, ह्यूमन मेड। तो ह्यूमन रिसोर्स कौन होगा, इंसान होगा। तो इंसान भी एक तरीका का क्या होता है आपका, इंसान भी, अरे इंसान भी एक क्या होता है आपका, ह्यूमन एक आल्सो एक रिसोर्स होता है ना। आगे देखते हैं, improving the improving the quality of humans people's skill to enable them to create more resources is called human resource development. यानी लोगों को कौशल, लोगों की कौशल की गुणवत्ता में सुधार करके उन्हें अधिक संसाधन बनाने में सक्षम बना, बनाना मानव विकास संसाधन कहलाता है। यानी अच्छा, जैसे कि जैसे एक आदमी है, एक आदमी है, एक बच्चा है ना, इस अरे यार ऐसा कौन सा बच्चा होता है, सुनो एक बच्चे, एक मिनट यार, बच्चे को ना ले ही लेते हैं अलग पेज पे। सुनो, ये भाई साहब एक है ना, ये भाई साहब एक हैं आदमी है, ये एक आदमी है, इनको हम गए, हमने इनको सुना यार सुनो तुम यार ऐसे निठल्ले घूमते रहते हो इधर उधर है ना, नकारा हो, एक काम करो, इस तुम जाओ वहाँ पर जाके ना कैसे फ्रिज, आपका फ्रिज कैसे बनाई जाती है, टीवी कैसे बनाई जाती है, पंखा कैसे बनाया जाता है, ये सीख लो तुम यार, ये सब सीख लो और बहुत काम आएगा। कैसे इसको लेकर आए, इसकी स्किल डेवलप की हमने, इसकी क्या किया हमने, स्किल डेवलप किया। क्यों डेवलप किया? ताकि ये जब इसको इन सब चीज़ों को बनाना जान जाएगा तो भविष्य में अगर किसी का पंखा ख़राब हो गया, भविष्य में अगर किसी का पंखा ख़राब हो गया तो यहाँ पर आकर बनवा लेगा, वो यहाँ पर आकर क्या कर लेगा, बनवा लेगा। तो improving the quality of people's skill, यानी लोगों की स्किल को इम्प्रोवाइज करना, टू इनेबल देम, उन्हें इस लायक बनाने के लिए कि टू क्रिएट मोर रिसोर्सेज, वो और रिसोर्स को बना सकें, वो और रिसोर्सेज को बनाने में सक्षम हो सकें। इसी इस प्रक्रिया को, यानी जो हम इसको हाथ पकड़ के लेकर गए और इसको सिखाने का जो काम किया, इसकी स्किल डेवलप करने का काम किया, इसी को क्या कहते हैं, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट। यानी कि इंसानी, इंसानी जो रिसोर्स, ह्यूमन रिसोर्स का क्या करना, यानी कि क्या करना, ये एक, ये बंदा क्या था, ये ह्यूमन रिसोर्स था, ये क्या था आपका, ये ह्यूमन रिसोर्स था। इस ह्यूमन रिसोर्स का क्या करना, डेवलपमेंट करना, डेवलपमेंट करना। कैसे इसको लेके गए, भर्ती करा दिए, भैया तुम ये सारी चीज़ें सीखो, इसी को क्या कहेंगे, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कहेंगे। चलिए आगे हम देखेंगे वैल्यू ऑफ रिसोर्सेज, यानी किसी भी रिसोर्स की वैल्यू क्या होती है। जी बस human human resource, human made resource में इतना ही पढ़ना है, इसमें कोई आपको डिस्ट्रीब्यूशन नहीं पढ़ना, वो डिस्ट्रीब्यूशन चार उसी में था, ठीक है ना। तो यहाँ पर अगर हम फिलहाल के अभी के तौर पर बात करें तो हम रिसोर्स, यानी एक मिनट के लिए मैं बात करूँ, रिसोर्सेज को हमने कितने टाइप में बांटा, एक था नेचुरल रिसोर्स, एक क्या था ह्यूमन मेड रिसोर्स, एक क्या था ह्यूमन रिसोर्स ना। इन तीनों को हमने पढ़ लिया, ये चार टाइप में बांटा हमने इसको। ह्यूमन मेड रिसोर्स क्या होता है, जो इंसान कोई चीज़ बनाता है अपने मन के लिए, वो ह्यूमन मेड रिसोर्स है। इंसान यहाँ पर खुद, अच्छा यहाँ पर इंसान ही नहीं, यहाँ पर जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, तो that is teacher, मैं भी एक मैं भी एक रिसोर्स हूँ ना, यहाँ पर टीचर खुद एक ह्यूमन रिसोर्स में आ जाता है। और हमने बात की किसकी, लेबर्स की बात की, हमने किसकी बात की, लेबर्स की बात की ना। और हमने डॉक्टर की बात, कौन होता है आपका डॉक्टर, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर आपको क्या कर देता है, ठीक कर देता है। ये सब क्या है, ये ह्यूमन रिसोर्स में ही आते हैं सारी चीज़ें। आपको मैं एजुकेशन देता हूँ, क्या देता हूँ आपको, एजुकेशन दे रहा हूँ, that is human made resource. किसका इस्तेमाल करके दे रहा हूँ, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। एक मिनट ना, इसको ना सरसरी निगाह से एक बार दोहरा ही लेते हैं तो ही ज़्यादा सही रहेगा ना ये गुरु। चलो अभी एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट, थोड़ा सा पेन जब मोटा हो जाता है ना तो चीज़ें चलती नहीं है ढंग से ना। एक सरसरी निगाह से हम इन चीज़ों को देख लेते हैं, यानी कि ये रिसोर्स वाला लफड़ा ना आप लोगों के दिमाग में बार बार कन्फ्यूजन ना क्रिएट होता रहे, इसके लिए बढ़िया तौर पे हम इसको अच्छे तरीके से एक बार कंफर्म कर लेते हैं। चलो हमने देखा रिसोर्सेज को, हमने RESOURCES को देखा, RESOURCES को तीन टाइप में बांटा। एक था आपका कौन सा रिसोर्स, नेचुरल, और एक क्या था आपका ह्यूमन, ह्यूमन मेड था, और एक क्या था आपका ह्यूमन मेड था, एक क्या था आपका ह्यूमन रिसोर्स। कौन सा resource, human resource, human, human resource ना। यहीं से शुरू करते हैं। ह्यूमन रिसोर्स में कौन आ जाता है, टीचर, जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ ना। और कौन आ जाएगा, लेबर, जो कि आप उनको पैसा देंगे वो किसी चीज़ के लिए काम करेंगे। और कौन होगा, डॉक्टर होगा। कौन होगा, डॉक्टर, है ना। ये सारी चीज़ें किसमें, यानी एजुकेशन बेसिकली। अगर हमने बात की यहाँ पर हम एजुकेशन की, ये सब ह्यूमन रिसोर्स में आ जाते हैं। अच्छा, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ फिलहाल मौके पे, पढ़ा किस चीज़ का इस्तेमाल करके रहा हूँ, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके। किसका इस्तेमाल करके पढ़ा रहा हूँ, टेक्नोलॉजी का। टेक्नोलॉजी बनाई किसने, ह्यूमंस ने बनाई। टेक्नोलॉजी बनाने के लिए आदमी, मतलब आपको जो फ़ोन में टावर जा रहा है, उस टावर को कैसे बनाया गया, उस टावर को बनाया गया लोहे से। किससे बनाया गया, लोहे से। किससे बनाया गया, लोहे से। लोहा कहाँ से हमको मिला, आयरन ओर से। कहाँ से मिला, आयरन, आयरन ओर से मिला। आयरन ओर से मिला। उसको हमने किस फॉर्म में डेवलप किया, एक टावर के फॉर्म में डेवलप किया, जिससे आपने क्या बनाया, टेक्नोलॉजी बनाने के लिए। और वो कहाँ गई, आपके फ़ोन में गई। मैं आपको क्या कर रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ। तो यानी ये देखना ना कैसे सब कुछ एक लाइन में जुड़ा हुआ रहता है। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल यहीं पे इसका। चलो आगे हम देखते हैं वैल्यू ऑफ RESOURCES, यानी संसाधन का मूल्य क्या होता है। संसाधन के मूल्य को हम तीन तरीके से बांटते हैं। कोई भी चीज़ होती है यार, उसका मूल्य क्या होता है, यानी वो आपको कैसे पैसे से कैसे, पैसे कौड़ी से कैसे फ़ायदा दे रही है ना। और तो अभी हम देखते हैं कि संसाधन, हम इसको बात करेंगे फिर इसको हम आगे डिस्कस करेंगे ना। इकोनॉमिक वैल्यू, इकोनॉमिक वैल्यू क्या होती है, the economic value of a resource is counted when it used for personal और कमर्शियल पर्पस। यानी किसी भी रिसोर्स का इकोनॉमिक वैल्यू, यानी किसी भी रिसोर्स की आर्थिक वैल्यू क्या होती है, इसको हम देखते हैं। जब किसी संसाधन का आर्थिक, अरे किसी भी संसाधन का आर्थिक मूल्य तब गिना जाता है जब उसका उपयोग व्यक्तिगत या व्यावसायिक उद्देश्य के लिए किया जाता है। यानी कोई रिसोर्स पड़ा हुआ है, मान लो जैसे आप, मैं उदाहरण के तौर पे बात करता हूँ, जैसे यही है, यही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको क्या कर रहा हूँ मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, है ना। ये तो ह्यूमन रिसोर्स है फिलहाल। ये क्या है, आपको मैं जो पढ़ा रहा हूँ that is human resource हो गया। इस ह्यूमन रिसोर्स की अभी कोई इकोनॉमिकल वैल्यू नहीं है, इसकी कोई इकोनॉमिक वैल्यू नहीं है। क्यों नहीं है इसकी इकोनॉमिक वैल्यू? क्योंकि मैं अभी आपसे कोई पैसा नहीं ले रहा। मैं आपसे क्या नहीं ले रहा हूँ, कोई पैसा नहीं ले रहा हूँ। अगर मैं इसी, यानी कि जो ये संसाधन जो आप मुझसे पढ़ रहे हैं, यूटिलाइज चीज़ों को कर रहे हैं, अगर मैं इसका आर्थिक मूल्य नहीं लेने लगूँ, यानी कि मैं आपसे मतलब उदाहरण के तौर पे दस रुपये मैं आपसे फीस लेने लगूँ, मैं आपसे दस रुपये फीस लेने लगूँ मंथली तौर पे कि दस रुपये आप मुझे दे दिया करें, मेरा फ्री में मेरा कोर्स आप परचेज कर लीजिए, पढ़ लीजिए। तो यहाँ पर इसका, अब इसकी ना इकोनॉमिक वैल्यू हो गई, यानी कि अब, अब ना वहाँ पर एक पैसे कौड़ी का महत्व हो जाएगा। तो जब किसी संसाधन का आर्थिक मू-, जब, जब किसी संसाधन का आर्थिक मूल्य गिना जाए, अ, अ, किसी संसाधन का आर्थिक मूल्य तब गिना जाता है जब उसका उपयोग व्यक्तिगत रूप या व्यावसायिक उद्देश्य के लिए किया जाता है। यानी, यानी ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसका आर्थिक मूल्य तब गिना जाएगा जब मैं इसका पैसा आपसे लेने लगूंगा। अच्छा, आगे देखते हैं एस्थेटिक वैल्यू, यानी सौंदर्यात्मक मूल्य, यानी the thing that give us pleasure are also resource, यानी कि वो चीज़, कुछ वस्तुएं जो हमें सुख देती हैं, यानी कि हमें इंजॉय फील कराती हैं। क्या फील कराती हैं? इंजॉय। जैसे जैसे आप बहुत से लोग ना सी यानी समुद्र को देखने आते हैं, शाम को रिवर के किनारे जाते हैं, रिवर बैंक पे बैठे रहते हैं, समुद्र नदी के किनारे जाते हैं। बहुत से लोग माउंटेन हिल्स पे जाते हैं, छुट्टियाँ मनाने कहाँ जाते हैं, माउंटेन हिल्स पे, यानी बहुत सारी सीनरीज देखते हैं ना, यानी बहुत सारे सुंदर सुंदर दृश्य देखते हैं। इन्हीं को कहते हैं एस्थेटिक वैल्यू, सौंदर्य वैल्यू होते हैं। जैसे रेगिस्तान हो गया, समुद्र हो गया, लोग रेगिस्तान समुद्र में जाते हैं, यानी हमको देख के वहाँ से क्या मिलते हैं, खुशी मिलती है। आगे देखते हैं लीगल वैल्यू। अगर, अगर कोई रिसोर्स हम देखते हैं कि बहुत कम बचा हुआ है, अगर वो रिसोर्स बहुत क्या बचा हुआ है, कम बचा हुआ है, तो उस पर हम कोई कानून बना देते हैं। उस पर क्या बना देते हैं, कानून बना देते हैं। जैसे, जैसे हम देख रहे थे कि पहले लोग अंधाधुंध क्या काटते थे, पहले लोग एकदम अंधाधुंध तरीके से, अंधा, अंधाधुंध तरीके से क्या करते थे आपका, पेड़ों की कटाई करते थे। क्या करते थे, पेड़ों की कटाई किया करते थे। पेड़ों की क्या किया करते थे, कटाई। देखा, अच्छा पेड़ों की कटाई करते किस लिए थे, कोई ऐसा मौज वाला काम नहीं था। वो, वो क्या करते थे कि नेचुरल रिसोर्स को, नेचुरल, नेचुरल रिसोर्स को, रिसोर्स को मॉडिफाई करके यानी बदल के वो ह्यूमन मेड रिसोर्स बनाना चाहते थे, यानी अपनी डिज़ायर्स को ही फुलफिल करना चाहते थे। ह्यूमन मेड रिसोर्स अपने यानी अपना इंटरवेंशन करके इसको अपनी डिज़ायर फुल करने के लिए, अपनी डिज़ायर को पूरा करने के लिए, अपनी डिज़ायर, अपनी डिज़ायर को पूरा करने के लिए वो अपना इन नेचुरल रिसोर्स में क्या करते, इंटरवेंशन करते थे। इसके लिए वो क्या करते, पेड़ों के अंदर कटाई करते थे। यार गवर्नमेंट ने देखा भाई इस तरीके से पेड़ तो बहुत ही कम बच जाएँगे, मतलब पेड़ यहाँ पर बचे ही नहीं है, तो ऐसे में क्या किया, कानून बना दिया गया, भैया अब आप कोई पेड़ नहीं काट सकते। अगर आप पेड़ काट रहे हो, अगर आपकी खुद की संपत्ति में पेड़ है और आप उसे काट रहे हो तो आपको वन विभाग से, किससे, वन विभाग से क्या लेना पड़ेगा, परमिशन लेना पड़ेगा। बिना परमिशन के आप उसे नहीं काट के गिरा सकते ना। तो चलो आगे देखते हैं कि if a resource is limited, अगर एक रिसोर्स बहुत सीमित हो, it become extreme, if a resource is limited it become very extremely valuable for us, है ना। यदि कोई संसाधन सीमित है तो वह हमारे लिए अत्यंत मूल्यवान हो जाता है। As soon as we make a law to protect the resource we attach legal value to them. जैसे ही हम संसाधन की रक्षा करने के लिए कानून बनाते हैं हम उसे कानूनी महत्व दे देते हैं। यानी हम जब आप पेड़ के अंधाधुंध कटाई कर रहे थे तो पेड़ पहले बहुत था, लेकिन अब हम जान गए कि ये सीमित होते हैं। मतलब ऐसा आपका अरे सर ये तो गलत आपने उदाहरण ले लिया, आपने बता रखा है प्लांट भी क्या है आपका, प्लांट भी आपका एक रिन्यूएबल रिसोर्स है। भाई रिन्यूएबल रिसोर्स है, लेकिन एक प्लांट को पूरा तैयार होने में क्या तुरंत आपने आज काटा कल गप से प्लांट तैयार हो जाएगा क्या? नहीं भाई, समय लगेगा ना। तब तक के लिए हम क्या करेंगे, कहाँ और कहाँ से ऑक्सीजन की पूर्ति करेंगे? एक प्लांट तैयार होने में 10 साल 15 साल लग जाएगा, बढ़िया से पूरा फुल्ली तैयार होने में 10 साल 15 साल लग गया, तब तक के लिए ऑक्सीजन की पूर्ति कहाँ से, छोटू सा प्लांट है कितना ऑक्सीजन दे देगा आपको? हाँ ये बात तो है। तो हम जान गए कि प्लांट की अभी लिमिटेड वैल्यू बची हुई है, मतलब कि अगर अभी सारे प्लांट आपने काट डाले, मानता हूँ बाद में आप प्लांट लगाएंगे बढ़ जाएंगे, लेकिन ये चैन सही नहीं चल सकती। मतलब ना आप अभी पता चले सारा प्लांट गए, हमने एक पेड़ काटा, हमने सौ ठो लगा दिया, फिर भी नहीं काटने दे रहे हैं। अभी तुमने सौ तो लगा दिया, वो सौ पेड़ ऑक्सीजन वहाँ कब देंगे? देंगे तो दस साल बाद ना, दस साल क्या बिना ऑक्सीजन के रह लोगे?
In this case limited stock बचा है तो हमने उसके ऊपर क्या बना दिया, कानून, यानी कि कानून बना दिया, तब उसके साथ हमने लीगल वैल्यू अटैच कर दी। चलिए आगे हम देखते हैं conservation of, conservation of resources, यानी हमने ह्यूमन रिसोर्स देख लिया, ह्यूमन मेड रिसोर्स देख लिया, हमने ये भी देख लिया कि वैल्यूज़ क्या होती है रिसोर्सेज की। तो इकोनॉमिक वैल्यू होती है, अगर इकोनॉमिक वैल्यू कब होती है, जब किसी रिसोर्स के का यूज करने के लिए पैसा लिया जाए। एस्थेटिक वैल्यू होती है, एस्थेटिक वैल्यू होती है मतलब जो रिसोर्स आपको क्या देते हैं, एंजॉय यानी सुख प्रदान करते हैं। उसके बाद हमने एक रिसोर्स, हमने एक देखा लीगल वैल्यू, यानी कोई भी रिसोर्स जब हम जान जाते हैं कि बहुत ही सीमित मात्रा में बचा हुआ है तो उसका बचाव करने के लिए हम क्या करते हैं, उस पर कोई कानून बना देते हैं। जब उस पर हम जैसे हमने कोई कानून बना दिया तो उसके साथ एक लीगल वैल्यू अटैच हो जाती है, तब लोग उसका बचा के इस्तेमाल करते हैं। आगे देखते हैं कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्स, यानी संसाधनों का संरक्षण कैसे किया जाए। भाई देखो संसाधन का यूज करना है ठीक है, मतलब कैसे करना। अब जैसे हमने बोला ना कि पेट्रोल खत्म हो जाएगा तो सर क्या करेंगे सर, तब तो हमारे लड़के बच्चे कैसे चलेंगे, मान लो हमारे समय तो नहीं खत्म होगा, तो वही चीज़ है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एक थ्योरी होती है, एक सिद्धांत होता है, एक प्रिंसिपल होता है, सतत विकास, है ना। देखते हैं क्या होता है। The careful utilization of resources without damaging the environment so that they are also available to take care of future generation is known as sustainable development. यानी पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना संसाधनों का सावधानी पूर्वक उपयोग ताकि वे भविष्य की पीढ़ी के लिए, पीढ़ी, पीढ़ियों की देखभाल के लिए भी उपलब्ध हों, इन्हें इसे ही सतत विकास के रूप में जाना जाता है। एक बार फिर से हम इसको दोहराते हैं, the careful utilization of resources, यानी रिसोर्स का आप इस्तेमाल करिए। पेड़ था, क्या था आपका, पेड़ था, पेड़ एक क्या था, नेचुरल रिसोर्स था, आप इसका इस्तेमाल करो, कोई नहीं रोक रहा है, बट केयरफुल यूटिलाइजेशन, आप बहुत सावधानी पूर्वक करो, without damaging the environment, without damaging the environment, आपको इन्वायरमेंट को, यानी आपको इन्वायरमेंट को कोई भी आपको वो नहीं पहुंचाना है, इन्वायरमेंट को कोई नुकसान जो है, आपको इन्वायरमेंट को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना है ना। आगे सो that they are, और इस तरीके से वो क्या होंगे फ्यूचर के लिए, यानी हमारे आगे जो फ्यूचर जनरेशन है, आगे जो हमारे वंशज, जो आगे हमारे आने वाले होंगे, यानी जो हमारा वंश बढ़ेगा, वंश में जो आगे वंशज जो आगे वाले आने वाले होंगे, उनके लिए वो सुरक्षित रहेगी, उनके लिए वो क्या रहेगी आपकी, सुरक्षित बचा रहे। यानी वही है, एक पेड़ आपने काटा, मान लो इन केस आपने एक पेड़ काटा तो आप उसकी जगह पर सौ लगाइए, दस तो लगाइए ही लगाइए, सौ काफ़ी ज़्यादा हो गया, दस पेड़ लगाइए आप, दस पेड़ लगाएंगे, आज आपने उस पेड़ को काट दिया, जब आपका बच्चा दस बारह साल या पंद्रह साल का होगा तब तक वो दस पेड़ तैयार हो जाएंगे, यानी उसको ऑक्सीजन की पूर्ति की कमी नहीं पड़ेगी। इसी तरीके को कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसको क्या कहते हैं, sustainable development. We should follow some feature to sustainable development, to some feature of for sustainable development और कंजर्वेशन the natural resources, यानी हमें, हम किस प्रकार से, किस प्रकार से रिसोर्सेस का इस्तेमाल करके, किस प्रकार से रिसोर्सेस का इस्तेमाल करके, यानी केयरफुल इस्तेमाल करके, कैसा, केयरफुल, केयरफुल यूटिलाइज करके यूटिलाइज करके रिसोर्सेज को हम अपना डेवलपमेंट भी कर सकते हैं, क्योंकि देखो डेवलपमेंट भी तो ज़रूरी है ना। अब ऐसा तो है डेवलपमेंट, डेवलपमेंट भी तो ज़रूरी, ऐसा है ना, ऐसा तो है नहीं कि यार ये अगर हमने अभी यहाँ पर ये डब्बे में रखी सारी चीज़ें यूज कर ली तो हमारा लड़कवा नहीं खाएगा, अब हम इसको यूज ही नहीं करेंगे यार, है ना, ऐसा है हम इसको यूज ही नहीं करेंगे। अरे यूज नहीं करोगे तो तुम क्या करोगे भाई, तुम तो भिखारी बन के रह जाओगे ना। अपने, अपने आने वाली विरासत के लिए क्या छोड़ोगे? आपकी जो विरासत होगी यही आपके आने वाली पीढ़ी को मिलेगी। आपको भी तो अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ विरासत छोड़ के जाना है, तो उस विरासत को आप इस तरीके से डेवलप करिए, अपनी आने वाली पीढ़ियों के लिए आप ऐसी चीज़ें बनाइए जिसके लिए वर्तमान में जो आपका पर्यावरण, जो आपके सामने जो NATURAL RESOURCES हैं, उसका आप गलत उपयोग भी ना करें, यानी वो बर्बाद भी ना हो, पूरी तरह ख़त्म भी ना हो और फ्यूचर के लिए काम भी बन जाए। इसके लिए, इसी चीज़ के लिए हमें सतत विकास या प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए कुछ विशेषताओं का पालन करना चाहिए। यानी मुद्दा आप, आपसे अगर कभी सवाल ये पूछ दिया गया, आपसे कभी क्वेश्चन ये पूछ दिया गया कि how, how can we conserve, how can we conserve nature या RESOURCES, how can we conserve nature, यानी हम नेचर को कैसे, यानी प्रकृति को कैसे बचाएँ, हम प्रकृति का, प्रकृति का किस प्रकार से, प्रकृति को कैसे बचाएँ या संसाधनों को किस प्रकार बचाएँ। तो आगे जो मैं ये चीज़ दिया हूँ यही आपका आंसर आपके कभी भी पेपर या टेस्ट में हो जाएगा, कोई गलत नहीं करेगा। पहली चीज़ रिड्यूस, रिड्यूस क्या, वी शुड रिड्यूस कंजप्शंस, हमें खपत कम करनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं है कि हमको, हम खपत बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, यानी कि चीज़ों का इस्तेमाल हम बहुत ही लिमिट में करें। चीज़ों का इस्तेमाल हम किसमें करें, लिमिट। जैसे होता है कि पीने का पानी, क्या पीने का पानी, पीने का पानी बहुत लिमिटेड स्टॉक होता है। अब पीने का पानी हमारे फ्यूचर, जहाँ हम जिस हिसाब से गिराते हैं, नहाते हैं, कपड़ा धोते हुए बहुत ज़्यादा पानी बर्बाद करते हैं, ऐसे में क्या होगा, ऐसे में ये पीने का पानी जो है अगर हम लगातार इसका अंधाधुंध उपयोग करते रहे तो फ्यूचर जनरेशन के लिए बहुत कम बचेगा। यानी यहाँ तक कि अभी आज वर्तमान समय में सिटियों में, शहरों में पानी बिकता है भाई, पानी क्या होता है, बिकता है। अगर इलाहाबाद जैसे शहर की बात करें, यहाँ पर बहुत से बच्चे रहते हैं, वहाँ पर जो पीने का पानी है वो बीस रुपये में बीस लीटर मिलता है, यानी एक रुपये लीटर मिलता है, एक, एक रुपये लीटर मिलता है। एक ऐसी चीज़ जो आप यहाँ पर नहाते धोते वक्त पैसा बर्बाद मतलब बहा देते हैं, कईयों लीटर एक आदमी, मतलब जितना एक आदमी नहाते हुए, हमारे यहाँ पर जितना एक आदमी, मतलब पता है गाँव में नहाते हुए अगर आपने दो तीन चार बाल्टी आपने नहाया ना, तो आपने इलाहाबाद के मुताबिक आप कम से कम साठ रुपये सत्तर रुपये का पानी आप, मतलब डेली आप सौ रुपये का पानी यूज़ करते हो। डेली आप कितने रुपए का पानी अपने नहाने धोने में यूज़ करते हो, सौ लीटर, सौ रुपये का यूज़ करते हो। मतलब आप नहाते धोते क्या है, मतलब एक परिवार नहाते धोते आराम से सौ लीटर पानी तो गिरा ही देता होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। सौ लीटर पानी बड़े आराम से नहाते धोते तरीके से आप दिन भर में एक परिवार आराम से गिरा देता है ना। अगर एक बाल्टी आपने भरी, एक बाल्टी अगर दस लीटर की होती है, दस लीटर से नीचे कोई बाल्टी नहाता नहीं है भाई, है ना। पाँच लीटर की बाल्टी में पानी नहीं आएगा ना, मग्गवे में एक लीटर पानी आ जाता है ना, मग्गे में एक लीटर पानी आ जाता है। कितना मग्गा नहाते होगे, कम से कम कुछ नहीं तो तीस बीस मग्गा नहाते होगे, तीस मग्गा पानी डालोगे, तीस मग्गा पानी डालोगे, कितना लीटर आपने पानी बर्बाद किया? तीस लीटर पानी आपने नहाने में। इलाहाबाद, इलाहाबाद के मुताबिक ये तीस रुपये का पानी हो गया, तीस रुपये का पानी ये हो गया। और इन फ्यूचर यही पानी कहीं आगे जाके साठ रुपये में हो जाएगा, उसके बाद कहीं एक सौ बीस रुपये में हो जाएगा, फिर एक वक्त ऐसा आ जाएगा कि पानी ख़त्म ही हो जाएगा। आप पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये बोतल लेकर पानी खोजेंगे तब आपको जाकर पानी कहीं मिलेगा। और एक वक्त ऐसा हो जाएगा कि जो भी पानी बचा रहेगा ना, बेचने वाला बेचेगा नहीं, वो अपने बच्चों के लिए बचा कर रखेगा। आप पैसा रखे रहेंगे लेकिन आपको पानी नहीं मिलेगा। ऐसी, ऐसी परिस्थितियों से बचने के लिए, कहीं इस प्रकार की परिस्थितियाँ ना आ जाए, इसके, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? खपत कम करनी पड़ेगी, पानी को हम बे-, बेवजह बर्बाद ना करें। Reuse, we should reuse, we should reuse as many item as possible. या हमें यथासंभव अधिक से अधिक वस्तुओं का प्रयोग करना चाहिए। हमें अधिक से हम एक चीज़ को यूज़ करके दोबारा फेंक ना दें, उसका यूज हमें बार बार कई बार करते रहना चाहिए। जैसे बारिश का पानी, हमने पानी की बात की तो पानी पर ही हम आगे चलते हैं। बारिश का पानी, बारिश का पानी गिरता है, बह जाता है नदियों तालाबों में, है ना, या नालियों में बह जाता है। आप एक बहुत अच्छा सा गड्ढा बनाइए, टैंक बनाइए, जैसा राजस्थान में इन चीज़ों को किया जाता है ना, राजस्थान इंदौर, राजस्थान इंदौर मध्य प्रदेश में ऐसी चीज़ों को किया जाता है। पानी की किल्लत है, बारिश का पानी गिरेगा, आप यहाँ पर एक टैंक बनाइए, बारिश का पानी गिरेगा। और एक चीज़ जान लो कि बारिश का पानी कभी सड़ता नहीं है। अगर आपने ये टैंक अच्छे से बना रखा है, कभी काई नहीं लगती बारिश के पानी में। याद रखिए, सबसे स्वच्छ पानी होता है ये। क्या होता है, इसमें बैक्टीरिया नहीं होते। आप इस टैंक की साफ़ सफाई रखिए और इसमें जैसे बारिश का पानी हो, इसमें पानी आप गिर जाएगा और बारिश ख़त्म होने के बाद इसको आप ढक दीजिए। इसको आप क्या कर दीजिए, ढक दीजिए। जैसे आप इसको ढक देंगे, इसमें से आप टोटी लगा के पानी का इस्तेमाल करिए। ये होता है रीयूज़ करना, चीज़ों को क्या करना, रीयूज़ करना। हाँ, जितना ज़्यादा हो सके हम चीज़ों को रीयूज़ करें। और recycle, we should recycle, we should recycle discarded item, ये अलग अलग है। Recycle space discarded items when wherever possible, जहाँ भी संभव हो हमें फेंकी गई वस्तुओं को पुनर्नवी, पुनर्निकरण, पुनर्, पुनर्नवीकरण, पुनर्नवीकरण यानी पुनः उसका नवीकरण करके उसको दोबारा रिन्यू करके हमको हमें उसका इस्तेमाल कर लेना चाहिए। सबसे ज़्यादा गार्बेज, सबसे ज़्यादा कचरा जानते हैं इलेक्ट्रिक गार्बेज, यानी कि ना जो इलेक्ट्रिक वस्तुओं का कचरा होता है सबसे ज़्यादा। जैसे आपने चार्जर लिया, आपने क्या लिया, चार्जर लिया और चार्जर का यूज़ किया, ख़राब हो गया तो आपने फेंक दिया। प्लास्टिक है, वो क्या है, एक प्लास्टिक है जो कि कभी नहीं ख़त्म होता। हम क्या, हमको तो लोग क्या करते हैं, लोग आता नहीं आपके पास वो कबाड़ी वाला नहीं आता है जो उन कचड़ों को लेकर जाता है, आपको उसको दे देना चाहिए, उसे बेच देना चाहिए। और ये फिर फैक्ट्री में जाएगा, इसका फिर क्या होगा, रिसाइकल होगा। यानी ये गार्बेज यहाँ से निकल के जाएगा फैक्ट्री में, फैक्ट्री में जाएगा, फैक्ट्री में इसको क्या करेगा, फिर से एक चार्जर बना दिया जाएगा, फिर ये मार्केट में उतर आएगा। तो इस तरीके से चीज़ों का हमको रिसाइकल करना चाहिए। ये नहीं है कि एक चार्जर ख़त्म हो गया तो फिर दूसरा चार्जर हम बना लें। मतलब मैं, आप लोग तो नहीं कर सकते इन चीज़ों को ग्राउंड लेवल पे, बट गवर्नमेंट इसको बचाने के लिए ऐसा काम करती रहती है ना, यानी रिसाइकल आपका वो बनाती रहती है। जैसे जैसे अभी देखो जो रिलायंस इंडस्ट्री थी अंबानी जी की, वो प्लास्टिक की सड़कें बना रही थी। किसकी सड़कें बनाने का प्रयोग कर रही है? प्लास्टिक से क्या बना रही है? सड़क बना रही है। यानी प्लास्टिक का इस्तेमाल किया आपने, प्लास्टिक को एक जगह आराम से सेट कर दिया, आपने प्लास्टिक को एक जगह क्या कर दिया, सेट कर दिया रोड बनाने के लिए ना। तो यही सब चीज़ें होती है रिसाइकलेशन। आगे वी शुड प्रिवेंट पॉल्यूशन, हमें प्रदूषण को रोकना चाहिए। And we preserve the biological diversity on the earth, हमें पृथ्वी पर जैव विविधता को संरक्षित रखना चाहिए। बायो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी क्या होती है कि जहाँ पर मतलब कि जो एक ऐसी जगह पृथ्वी पर जहाँ पर पेड़, जहाँ पर पेड़, जानवर, जानवर और मनुष्य, मनुष्य और क्या abiotic sources, abiotic elements, elements, abiotic elements, abiotic elements का मतलब क्या आपका हवा, पानी, पानी, पहाड़, नदियाँ, ये सब साथ में, मतलब जहाँ पर आपकी जीवन की संभावना होती है ना, जैव विविधता, जहाँ पर जीवन हो कई फॉर्म में बटा हो, विविध, उसमें काफ़ी डाइवर्सिटी हो, यहीं पर पेड़ भी है, यहीं पर जानवर भी है, यहीं पर इंसान भी है, यहीं पर पानी भी है, यहीं हवा भी है, यहीं नदी भी है, यहीं नाला भी है, यहीं पहाड़ भी है, मतलब बायोटिक अबायोटिक सब मिलकर रहते हैं। उसे हमें पृथ्वी पर जैव विविधता को संरक्षित करना चाहिए। ये हैं आपके। अच्छा सर, सुनने में तो ये सारी चीज़ें बड़ी अच्छी लगी सर, सुनने में बहुत अच्छा लगा। क्या सर ऐसा होता है सर? क्या वाकई में मतलब सर ये जो आपने यहाँ बताया कि मतलब हम रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल, ये अच्छा हाँ एक और चीज़ ज़बरदस्त चीज़ मैं बता दूँ, नोट रख लीजिए आप कि एक वर्ड आता है, हम जब भी कभी सस्टेनेबल में या फिर किसी कंजर्वेशन की बात करते हैं तो that is होता है आपका थ्री आर्स। वो क्या होता है? थ्री आर होता है, यानी थ्री आर होता है, इसको हम देख लेते हैं थ्री आर्स है ना। रिड्यू रिड्यूस, रीयूज और recycle are the three R R's. अरे यार आर यहाँ इसको ऑफ को हटाते हैं पहले, रुको थ्री, एक मिनट रुक जाओ, ये ना कभी क्या ही बताएं, मतलब गड़बड़ा जाता है कभी कभी हिसाब किताब। हम्म ये आर्स ना रुपए वाला नहीं है, आर तीन आर, अब थ्री है ना तो प्लूरल के लिए हमने एस लगा दिया यहाँ पर। आर्स जैसे नहीं होता चेयर्स, मेज, चेयर्स होता है, टेबल्स होता है, ऐसे आर्स लगा दिया ना। तीन आर रिड्यूस, आर पहले आर का मतलब रिड्यूस, दूसरे का मतलब रीयूज और तीसरे का मतलब रिसाइकल। तो रिड्यूस, रीयूज और recycle are the three R's of, यहाँ थ्री आर्स ऑफ कर लेंगे, three R's of conservation for sustainable development, यानी सतत विकास के लिए तीन, <laughs> तीन रुपए नहीं, यहाँ पर तीन रुपए नहीं होगा भाई, तीन आर, तीन आर यहाँ पर लिख लेंगे, तीन आर यहाँ पर क्या लिख लेंगे आप, तीन रुपए नहीं लिखेंगे, यहाँ पर आप लिखेंगे तीन आर. इसको थोड़ा बोल्ड कर देता हूँ ना ताकि चीज़ें आप हिंदी वाले भी, हिंदी वाले भी यहाँ पर आप क्या लिख लेंगे, तीन आर. अरे यार किस तरीके से लिखें, तीन आर, हाँ अब तो दिखेगा, ये चमक गया आंखों में एकदम घचौद गई है कि है ना। देखो तीन आर के संरक्षण को कम, सतत विकास के लिए तीन आर के संरक्षण को कम करना, क्या है ये तीन आर संरक्षण को कम करना, पुनः उपयोग करना, रिसाइकल करना। अरे यार सुनो, मैं बताता हूँ, ये हिंदी वाला ना यार, ये हिंदी वाले ये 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 लाइन छोड़ देंगे भाई, ये लाइन आप मत करिए, मैं आपको खुद लिख कर दे देता हूँ। सुनो, मैं आपको खुद क्या कर लिख कर दे देता हूँ, आप उसके लिए परेशान मत होइए। अरे भैया, मैं आपको खुद लिख कर दे देता हूँ, ये कभी कभार ना ये जो गूगल बाबा है परेशान करते हैं। सुनो, रिड्यूस रिड्यूस रीयूज और recycle are the three R's of conservation for sustainable development, यानी कि सतत विकास हेतु, सतत विकास हेतु वही रिड्यूस यानी खपत कम करना, आप इसको रिड्यूस ही लिख लो यार, सबसे सही है, है ना, ज़्यादा हिंदी के चक्कर पड़ोगे तो गड़बड़ आ जाएगा। रिड्यूस, रीयूज यानी पुनः इस्तेमाल करना, रीयूज यानी पूरा इस्तेमाल करना, और रिसाइकल, रिसाइकल सतत विकास हेतु रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल तीन आर, तीन आर के रूप में, रूप में जाने, जाने जाते हैं। वही मेरे तीन अनमोल रतन, रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल, है ना। यानी आपको आपको कोई पूछे sustainable development conserve sustainable development के कंजर्वेशन के लिए तीन आर में तीनों आर का मतलब क्या होता है, तो पहले का मतलब क्या होगा रिड्यूस, दूसरे का रीयूज और तीसरे का, इसको याद कर लेना भाई, कंपटीशन में आता है यार, ये कंपटीशन में आ जाएगा। कैसे दे देगा कि the, the three R's for the three R's of conservation, conservation of sustainable development, है ना। उसमें ऑप्शन में दे देगा पहले, पहले आर का मतलब रीयूज, रीयूज, फिर, फिर कोई आर बदल देगा, ऐसे देगा, तो आपको किस पे टिक लगाना है, जिसमें लिखा हो रीयूज और क्या लिखा हो रिसाइकल और क्या लिखा हो रिड्यूस, है ना, क्या लिखा हो रिड्यूस, इसी पे टिक लगाना होगा। चलो आगे इसको ध्यान से याद कर लेना ना। आगे देखते हैं, सर ये सब सुनने में तो बड़ा अच्छा लग रहा है, क्या वाकई में ऐसी चीज़ें होती हैं? जी हाँ बिल्कुल होती हैं। क्या होता है हम बताते हैं आपको, हम बताते हैं आपको सेवनटीन एस डी जी, यानी इस, इस सेशन का जो मेरा फेवरेट टॉपिक, यानी ये जो सेशन चल रहा है ना इस क्लास में जो मेरा फेवरेट टॉपिक है वो यही है भाई, यही है, ये फुल एकदम out of the box knowledge है आपकी ना, out of the box knowledge यही है आपकी ना। आगे देखते हैं सेवनटीन एस डी जी की बात करते हैं, पहले देखते हैं कि क्या होती है। सबसे पहले मैं आपको ना एक संस्था बताना है, सोचो कि मतलब यार कुछ ऐसे ही पढ़ना है, ब्रेक टाइप लिया हमने, है ना, हमने GROGRAPHY से ब्रेक लिया। सुनो, एक ना जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो गया, क्या हो गया आपका सेकेंड वर्ल्ड वॉर, सेकेंड जब दूसरा विश्व युद्ध हो गया ना, तो दूसरे विश्व युद्ध में ना बहुत सी तबाही हुई। सेकेंड, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में बहुत बड़ी तबाही हुई। क्या हुई? बहुत बड़ी तबाही हुई, बहुत बड़ी तबाही हो गई। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हो गई? बहुत बड़ी तबाही हो गई। ऐसी तबाही, ऐसी, ऐसी तबाही, यार कुछ ज़्यादा है, मतलब एकदम राइटिंग का भाजी पाला हो गया यार, इतनी बुरी राइटिंग तो मतलब कसम, कसमियत, या तो खुद पढ़े या तो खुदा पढ़े। सुनो, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ना बहुत भारी तबाही हुई इस दुनिया में, बहुत भारी तबाही मची, काफ़ी लोग बर्बाद गए, काफ़ी जनमानस की, जनमानस की हानि हुई, काफ़ी लोग मरे। ऐसी, ऐसा दृश्य, ऐसा दृश्य या ऐसी बर्बादी, ऐसी बर्बादी पूरे विश्व को फिर से ना देखनी पड़े, पूरे विश्व को, विश्व को फिर से ना देखना पड़े, फिर से ना देखना पड़े, देखना पड़े, इसके लिए इक्यावन देशों ने मिल, इक्यावन देशों ने मिलकर, इक्यावन देशों ने मिलकर 24 अक्टूबर सन 1945 को एक संगठन बनाया। 24 अक्टूबर सन 1945 को क्या बनाया? एक संगठन बनाया जिसका नाम रखा गया द यूनाइटेड नेशन. क्या नाम रखा गया इसका? The United nation. चलिए आगे देखते हैं हम, यानी जो मैंने वहाँ पर लिखा ना, जो मैंने वहाँ लिखा उसको मत लिखिएगा। अरे भैया जो मैंने वहाँ लिखा उसको मत लिखिएगा, मैं लिख के लाया हूँ ये, है ना, मैं वो जो मैं बोल के निकल दिया ना वो यहाँ पर है। The United Nation is an international organisation for found, organisation founded in 1945 after the Second World War by 51 countries committed to maintaining international peace and security, developing friendly relations among nations and promoting social progress, better living standards and human rights. Hindi वालों, हिंदी वाले आप लोग, आप लोगों के लिए नहीं लिख के ला पाए क्योंकि ये मैंने मतलब, अ, एकदम क्लास स्टार्ट होने से पहले फटाफट इस चीज़ को खुद ही टाइप किया है यहाँ पर। तो मैं आप लोगों को बोल देता हूँ, आप लिख लीजिए कि, अ, संयुक्त राष्ट्र संघ, अ, इसका, इसकी हिंदी क्या है? संयुक्त, संयुक्त राष्ट्र, राष्ट्र संघ। हिंदी वाले मैं बोलता जा रहा हूँ, आप लोग वीडियो को मेरी आवाज़ सुनिएगा, वीडियो पॉज करिएगा, वो लाइन लिखेगा, फिर आगे चलेगा। तो संयुक्त राष्ट्र संघ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसकी स्थापना 1945 को द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इक्यावन देशों द्वारा की गई। इसको स्थापित करने का उद्देश्य, आप यही लाइन लिखेंगे, ठीक है ना, जो मैं बोल रहा हूँ। इसको स्थापित करने का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति बनाए रखना, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा बनाए रखना था और बाकी सभी देशों के बीच में मित्रतापूर्ण संबंध स्थापित करना था और सामाजिक विकास, बेहतरीन जीवन, अ, बेहतरीन जीवन का स्तर एवं इंसानों के अधिकारों को प्रमोट करना, इंसानों के अधिकारों को बढ़ाना इसका मेन उद्देश्य था, इसका प्रमुख उद्देश्य था। आगे आप लोग इसको कन्वर्ट कर लेना ना, यानी कि जो यूनाइटेड नेशन की स्थापना किस लिए हुई यार, ताकि ना वो जो जिस तरह की तबाही मची ना, ऐसी तबाही ना इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो, इंटरनेशनल लेवल पे आपकी शांति हो, है ना, और इंटरनेशनल लेवल पे सिक्योरिटी मतलब फर्स्ट क्लास टाइट रहे एकदम, कहीं कोई युद्ध उद्ध ना करे, कोई ऐसा नहीं है कंधे पे बम लग गया बगल वाले को दाग दिया, है ना। आगे आप ना एक एक देश दूसरे देश से मित्रतापूर्वक संबंध रखें, फ्रेंडली रिलेशनशिप रखें, है ना, और प्रमोट किया जाए यानी बढ़ावा दिया जाए किसको, सामाजिक विकास को, सोशल प्रोग्रेस को और बेटर लिविंग स्टैंडर्ड को, है ना, यानी कि जीवन की जो एक जो जीवन का स्तर है ना, वो उच्च जीवन स्तर को हम बढ़ावा दें और हि-, इंसानों के अधिकारों को बढ़ावा दें। इसके लिए जो यूनाइटेड नेशन की हम इसका स्टेबलाइज ई एस टी डी यानी कब स्टेबलाइज हुआ था इसको लिख देते हैं, ये हुआ था ट्वेंटी फोर, एक मिनट यार, ये कब स्टेबलाइज हुआ था, ट्वेंटी फोर अक्टूबर, 1945 को। कहाँ पर हुआ था ये? सैन, पहली बात एक कलर है हमको पसंद नहीं आ रहा, मुंह नहीं पसंद इस कलर का यार। वो हम एक मैम ने हमको बताया कि धनी राशि वालों के लिए लाल कलर बहुत घातक होता है, हरा कलर बहुत बढ़िया होता है। हम हरे पीले तब से चलने लगे यार हैं। चलो आगे देखते हैं। सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को में कहाँ पर इस, इसकी स्थापना, ये देखो ये तो डेट था, हुआ कहाँ पर था, प्लेस कहाँ पर था? सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया, ये ए है लास्ट में यार, क्या ये बहुत छोटी सी जगह बची है, रुको, ये है कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया कहाँ है? यूनाइटेड, यानी वही अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट। इतने क्रांतिकारी काम अमेरिका ही कर सकता है, पहले दुनिया को तबाह किया फिर उसको बनाए रखने के लिए शांति स्थापना की। अच्छा, इन, आप पूछेंगे क्या सर इंडिया इसका मेंबर है, मतलब भारत, हम लोग उस इक्यावन देश में, मतलब इक्यावन देश में हैं, तो जो भारत है ना बाबू गुरु, Bharat India, India is a, is a founding member, founding member, founding member कितने थे, कितने लोगों ने मिलकर स्थापना की? इक्यावन लोगों ने ना, तो इक्यावन लोग फाउंडिंग मेंबर थे। India is a founding member of United Nation. Bharat United Nation का फाउंडिंग मेंबर है, यानी जब से यूनाइटेड नेशन बना ना, यानी 1945, तब से भारत जो है इसका मेंबर है। इक्यावन देशों में से एक देश अपना भारत भी था। चलो आगे देखते हैं हम कि यही जो, यही जो यूनाइटेड नेशन है, इसने सितंबर उन्नीस दो हज़ार पंद्रह में, यानी in September 2015 United Nation set set 17 sustainable development goals. अब देखो मैं डायरेक्ट अगर ये बताता ना तो आपको समझ में नहीं आता, इसीलिए हमने बताया यूनाइटेड नेशन क्या होता है। यूनाइटेड नेशन क्या था, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि प्रमोटिंग सोशल प्रोग्रेस, यानी सामाजिक विकास हो और बेटर जीवन की संभावना हो, इंसानों का अधिकार मिले और क्या हो, मतलब कि डेवलपमेंट बढ़ सके ना, मतलब ऐसा ना हो कि मतलब आप, आपको डेवलपमेंट भी करना है, आपके जीवन की जो लाइफ स्टाइल हो, आ, हर इंसान की लाइफ स्टाइल भी बहुत ऊंची रहनी चाहिए, मतलब फर्स्ट क्लास एसी कूलर रहना चाहिए। कैसे इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी कैसे मिलेगी, जब रिसोर्सेज का ढंग से इस्तेमाल करेंगे। अब ऐसा भी नहीं है कि अपने आप को डेवलपमेंट का, अपने आप को खूब मतलब स्टैंडर्ड बनाने के चक्कर में आपने पूरा पूरा रिसोर्स ही खत्म कर डाला, नहीं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है, मतलब आप अपना यूज़ तो करिए, आप केयरफुली यूटिलाइज करिए ताकि आप इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचे और चीज़ें फ्यूचर के लिए बची रहें। तो ऐसी, ऐसी परिस्थिति में सितंबर 2015 में संयुक्त राष्ट्र ने 17 सतत विकास लक्ष्य का निर्धारण किया, मतलब 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट, 17 ऐसी बातें रखी कि अगर इनको 2030 तक, इनको 2030 तक इसका टारगेट कितना रखा गया, 2030 तक, अगर 2030 तक हम लोग 2015 से यानी 10-12 साल का जो समय है, इस 12-15 साल का, इस समय में 2028-30 तक अगर हम इन सबको इस्तेमाल कर लें तो फ्यूचर के लिए, फ्यूचर के लिए 100 साल तक काफ़ी कोई टेंशन नहीं होने वाली और चीज़ें बहुत ही बेटर हो जाएंगी। जैसे नो पॉवर्टी, सबसे पहले गरीबी खत्म करो। जीरो हंगर यानी भूखमरी नहीं होनी चाहिए। और good health and well being, अच्छा स्वास्थ्य हो और सबका कल्याण हो। क्वालिटी एजुकेशन, लोगों की शिक्षा बहुत गुणवत्तापूर्ण होनी चाहिए। देखो इसमें हम लोग काम कर रहे हैं ना, हम लोग पर्सनली मैं भी तो काम ही कर रहा हूँ, इसमें आ रहा है जेंडर इक्वलिटी यानी लैंगिक समानता हो, लड़का लड़की का भेद ना रहे, इसीलिए बेटी पढ़ाओ बेटी बेटी बढ़ाओ ना। अब क्या है एक हज़ार पे, लेकिन अब ये बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के उसमें एक हज़ार पे एक हज़ार बीस लड़कियाँ हो चुकी हैं, यानी अब बेटा पढ़ाओ बेटा बचाओ होना चाहिए। चलो आगे देखते हैं। अरे दिस जो जो का part, clean water and sanitation, स्वच्छ पानी और स्वच्छता की ज़रूरत, सैनिटाइजन या वही सैनिटाइजर वाला सैनिटाइजेशन ना। अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी, सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा, यानी कि बिजली बिजली मतलब सस्ती और स्वच्छ हो ना। स्वच्छ का मतलब क्या सर, क्या बिजली पोल्यूशन करती है क्या? यार मैंने जो बताया था ना पिछले वीडियो में, पीछे की वीडियोस में बताया था ना कि कोयले से हम बिजली बनाते हैं, तो कोयला कोयला जब जलेगा ना तो प्रदूषण भी होगा। क्या होगा गुरु? प्रदूषण होगा। लेकिन अगर बात किया जाए जियो थर्मल का ना, जियो थर्मल की बात करें तो जियो थर्मल ना नॉन मतलब इको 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 फ्रेंडली है। क्या है ये इको, अरे यार एक मिनट रुक जाओ, जियो थर्मल क्या है आपका इको फ्रेंडली है। अगर कभी आपसे पूछ दिया F R F R I E N D L Y है ना, ये इको फ्रेंडली यानी इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाता। कौन? जियो जियो थर्मल। जियो थर्मल से अगर बनाया जाएगा इको फ्रेंडली। जो आपका न्यूक्लियर होता है ना, जो न्यूक्लियर फ्यूल बताया मैंने, न्यूक्लियर फ्यूल यानी उसी कोयले में अगर हम न्यूक्लियर लिख दें, ये भी इको फ्रेंडली होता है, यानी ये भी आपके इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाता। लेकिन अगर पेट्रोल वगैरह का यूज़ करते, कोयले का यूज़, तो ये सब इन्वायरमेंट को क्या पहुंचाते हैं, नुकसान। तो इस तरीके से जो हम अगर बिजली, इस तरीके से जो बिजली बनाते हैं वो क्लीन एनर्जी नहीं रहती है गुरु। सोलर एनर्जी, ये आपकी कैसी एनर्जी, देखो मैं बता रहा हूँ कौन सी, कौन कौन सी एनर्जी आपकी ना ये जो होती है वो क्लीन एनर्जी होती है, इसको हम बताते हैं। जैसे सोलर एनर्जी, कभी देखा है सोलर, सोलर पावर, जो सोलर पैनल होता है उससे आपकी कभी वो होता है, तो सोलर एनर्जी ये क्लीन एनर्जी होती है ना। न्यूक्लियर एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी ये भी क्लीन एनर्जी होती है, मतलब इसमें भी कोई पोल्यूशन नहीं होता। मतलब कार्बन का, कार्बन, कार्बन का एमिशन, कार्बन का जो उत्सर्जन होता है, कार्बन का जो उत्सर्जन होता है वो जीरो होता है इसमें ना। तो यही चीज़ है solar energy, nuclear energy, hydel energy यानी कि जो हाइडल एनर्जी यानी जो पानी से हम लोग बिजली बनाते हैं ना। और आपकी कौन सी एनर्जी, विंड एनर्जी। कैसी एनर्जी, विंड एनर्जी। ये है ना, यही सारी की सारी चीज़ें आपकी क्या है आपकी, ये सारी सारी चीज़ें आपकी क्लीन एनर्जी में आती हैं। आगे देखते हैं, decent work and economic growth, अच्छा काम करें और आर्थिक विकास करें, मतलब खूब पैसा वैसा कमा के देश को आगे बढ़ाए ना। इंटरनल इंडस्ट्री, इनोवेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर, उद्योग, नवाचार और क्या आपके, आपका ये जो है बुनियादी ढांचा, मतलब फैक्ट्री वैक्ट्री खूब लगाई जाए। रिड्यूस इनइक्वलिटी, असमानताओं को कम किया जाए। सतत शहर समुदाय, मतलब कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सस्टेनेबल सिटीज़ होनी चाहिए और कम्युनिटी होनी चाहिए, मतलब ऐसा शहर हो जिसमें हर किसी को बराबर की तवज्जो दी जाए। रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन और प्रोडक्शन, जिम्मेदारी खप, जिम्मेदार खपत और उत्पादन, हमने पढ़ा था ना थ्री, थ्री are में, एक क्या था आपका, रिड्यूस करना, क्या करना, रिड्यूस करना, यानी प्रोडक्शन को, कंजप्शन हम बहुत ही रिस्पॉन्सिबल तरीके से करें ना। क्लाइमेट एक्शन, जलवायु में अपना जलवायु पर ध्यान देना। लाइफ बिलो वाटर, पानी के नीचे जो जीवन है, यानी कि जो पानी के नीचे जीवन, जैसे जो पानी में रहने वाली जो जीव जंतु हैं, इनका ख्याल रखना। ये नहीं है कि आप, आपको अगर ज़मीन पे साफ़ सफाई रखनी है, आप सारा कचरा ले जाके कहाँ समुद्र में डाल दिए, सी में डाल दिए, समुद्र में डाल दोगे तो नीचे के या पानी के अंदर के जो जानवर मर जाएंगे, फिर पानी के अंदर कचरा बन जाए, क्योंकि ये भी तो अंदर आखिर अपना एक, मैंने बोला ना कि आपको यहाँ पर, यहाँ पर अगर हमने बोला कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में जो एक पॉइंट यहाँ पर पढ़ा था हमने, that is we should preserve biological diversity, हमें बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को भी प्रिजर्व यानी कि संरक्षित करके रखना है। तो ऐसे में ज़मीन के नीचे जो लोग रहते हैं ये भी तो biological diversity, life on land, ज़मीन पर जो लोग रहते हैं ये भी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में आते हैं। पीस, जस्टिस और और स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशंस, यानी कि एक ऐसा मजबूत संस्थान बनाए जो कि शांति बनाकर रखे और लोगों में जस्टिस यानी न्यायालय, यानी वही जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट वाली व्यवस्था ना, पार्टनरशिप फॉर गोल्स, यानी कि ये जो सत्रह गोल है, सबसे लास्ट वाला सत, जो सत्रहवां गोल कौन सा है कि जो सत्रहों गोल हैं, इन सत्रहों गोल को हम आराम से प्राप्त कर लें, इसके लिए सब लोग आपस में क्या करें, पार्टनरशिप करें। सब लोग आपस में क्या करें, पार्टनरशिप करें। यही कुछ आपके जो आपने नई चीज़ें आज सीखी हैं, ये आपका, आपको शायद ये चीज़ें काफ़ी जानकारी भरी लगी होंगी यार, और मतलब काफ़ी जानकारी भरी चीज़ें होंगी। मैं थोड़ा सा बोलने में इसलिए हिचकिचाता हूँ क्योंकि पता चले आपसे बोलूँ और आप मुझको बोलने लगे क्या क्या पढ़ा दिए सर, वो आता होगा कुछ कमेंट ऐसा, बट हमें फ़र्क नहीं पड़ता। ये सत्रह गोल हमने बताया जो दुनिया इसलिए इस्तेमाल करना चाहते हैं ताकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो सिद्धांत है उसे प्राप्त कर सके। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का सिद्धांत क्या होता है कि रिसोर्सेज का हम इस्तेमाल इस प्रकार से करें कि वो फ्यूचर जनरेशन के लिए हमारे बना रहे, ये है। और यूनाइटेड नेशन की बात की जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर सन 1945 को हुई। ह्यूमन मेड रिसोर्स क्या होता है, ह्यूमन रिसोर्स क्या होता है, हमने आपको ये बता दिया। रिसोर्सेज के हमने सारे टाइप पढ़ लिए, यानी मौके पे अगर हम बात करें तो चैप्टर नंबर फर्स्ट आपका मैंने ख़त्म कर दिया GROPHY का। अब हम चैप्टर नंबर टू में आगे बढ़ेंगे जिसमें हम रिसोर्सेज में बात करेंगे, जो एबायोटिक रिसोर्स में लैंड, सॉइल और वाटर क्या होता है, आगे की चैप्टर्स को हम डिस्कस करेंगे। ये आपका सेशन जो है चैप्टर फर्स्ट का ख़त्म होता है। तो आज का वीडियो में हमने क्या पढ़ा, जो पढ़ा हमने आपको बता दिया, रिवाइज करने का उतना ज़्यादा टाइम बचा नहीं है। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा यार तो वीडियो को लाइक कर लो, है ना। वीडियो को क्या कर दो यार, अंत में जाते जाते कहना ही पड़ता है ना, वीडियो को क्या कर दो, लाइक कर दो, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है आप लोग, आप लोगों को ज्ञानवान बनाने में। लाइक कर दो, है ना, चैनल इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो और इसके प्रॉपर नोट्स बनाओ। चलिए मिलते हैं अब आपसे अगले किसी इसी तरह के ज्ञान भरे वीडियो में, नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक के लिए आप इसमें जो पढ़ाई गए उसके प्रॉपर नोट्स बनाएं, घर में रहें, सुरक्षित रहें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से रखें ताकि आपका समाज आपसे कुछ सीखे, एक एजुकेटेड यानी एक पढ़े लिखे समाज की आप स्थापना कर सकें। मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।